जय हिंद प्यारे साथियों, Utthan Classes Mainpuri में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? जल्दी से सभी लोग एक बार क्लास को शेयर कर देंगे, एक बार क्लास को शेयर कर देंगे। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है अपडेट है आप सभी के लिए, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है आप सभी के लिए। जिन साथियों ने, आप में से जिन साथियों ने रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम दिया था, उन सभी के लिए एक बहुत अच्छी न्यूज़ है, एक बहुत बड़ी खुशखबरी है आप सभी साथियों के लिए। तो सभी लोग जल्दी से लाइव आ जाएँ, सभी साथी जल्दी से लाइव आ जाएं, फिर हम बताएंगे कि क्या अपडेट है। ठीक है, फिर हम आपको अपडेट देंगे कि क्या अपडेट है। Off duty airman, hello sir, जल्दी बताओ कैसे देखें आंसर की। बिल्कुल भाई, ऑफ ड्यूटी एयरमैन अभी मैं बताऊंगा, सारी चीज़ें बताऊंगा, पूरा प्रोसेस क्या है, पूरा प्रोसीजर क्या है, वो सब मैं बताऊंगा। ठीक है, जल्दी से आप सभी लोग लाइव जुड़ जाइए। उमेश सिंह हेलो भाई, सभी लोग जल्दी से लाइव जुड़ जाइए, फिर मैं बताऊंगा आपको कि क्या अपडेट है, क्या अपडेट है, आंसर की आ गई है, कैसे डाउनलोड करेंगे, क्या करेंगे क्या नहीं, सारी चीज़ें डिटेल में बात करेंगे हम। ठीक है, चलिए दीपांशु सिंह हेलो, सभी लोग जल्दी से जुड़ जाइए, सभी लोग जल्दी से जुड़ जाइए, फिर हम आप अपने आज के जो सेशन है उसे स्टार्ट करेंगे। आज के सेशन में सिर्फ इन्फॉर्मेशन है और कुछ नहीं, ठीक है, सिर्फ इन्फॉर्मेशन है। रेलवे ग्रुप डी 2022 के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन है। और एक्चुअली ये रेलवे ग्रुप डी 2022 नहीं, ये रेलवे ग्रुप डी हमारा 2019, ठीक है, 2019 है, उसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन है, जो कि आपका 2022 में जिसका एग्जाम कंडक्ट कराया गया था उसके रिगार्डिंग ये अपडेट है। तो सभी लोग जल्दी से जुड़ जाइए, सभी लोग जल्दी से जुड़ जाइए। चलिए, एक बहुत बड़ी अपडेट है आप सभी के लिए, और जो भी लोग जुड़े हुए हैं सभी लोग क्लास को लाइक कर दें, सभी लोग वीडियो को लाइक कर दें एकदम से। और देखिए अपडेट जो है वो क्या है, अपडेट जो है वो क्या है, आप आप अपने फ़ोन में जब सरकारी रिजल्ट खोलेंगे या फिर आप आरआरबी की वेबसाइट, ऑफिशियल वेबसाइट को खोलेंगे तो वहां पे आपको एक नोटिस दिखाई देगा। आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको एक नोटिस दिखाई देगा। मैंने वो नोटिस डाउनलोड कर लिया है, मैंने वो नोटिस डाउनलोड कर दी कर लिया है और आपके सामने बोर्ड पे है। ठीक है, अब इस नोटिस में क्या क्या है, एक एक चीज को, एक एक पॉइंट को बारीकी से समझेंगे कि क्या दिया है इस नोटिस में। ठीक है, तो सभी लोग जल्दी से लाइव जुड़ जाइए, फिर हम देखेंगे कि इस नोटिस में, इस नोटिफिकेशन में क्या क्या चीजें हैं। ठीक है, देखिए सबसे पहले आपको दिखाई दे रहा होगा, शायद जूम करने की जरूरत नहीं है मुझे, आप सबको शायद दिखाई दे रहा होगा। एक सेकंड में एक बार चेक करता हूं कि दिख रहा है या नहीं प्रॉपर।
नहीं दिख रहा, नहीं दिख रहा, यानी कि जूम करना पड़ेगा, ठीक है, जूम करना पड़ेगा, इसे जूम करना पड़ेगा। अब शायद सारी चीज़ें दिखाई दें, ठीक है, अब शायद सारी चीज़ें दिखाई दें। तो ये देखिए, सबसे पहले सबसे पहले ये जो नोटिस है हमारा, ब्लर तो नहीं हो रहा, एक बार बताएंगे। ऑफ ड्यूटी एयरमैन विजिबल नहीं है सर नोटिस, अब विजिबल है। अब देखिए, अब सारी चीज़ें दिखाई दे रही हैं या नहीं, ये बताइए एक बार। अब सारी चीज़ें दिखाई दे रही हैं या नहीं? अब I think सब कुछ दिखाई दे रहा है, ठीक है। और जो आपको नहीं भी दिख रहा है, मैं आपको यहाँ पे पढ़ के सुनाऊंगा, मैं आपको पढ़ के बता दूंगा सारी चीज़ें कि क्या क्या लिखा हुआ है इसमें, ठीक है, क्या क्या लिखा हुआ है इस नोटिस में, सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। देखिए, सबसे पहले तो ये है government of India, ministry of railways, railway recruitment board, ठीक है। रेलवे की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको ये नोटिस देखने को मिलेगा। किसके रिगार्डिंग है? C E N R R C zero one दो हज़ार उन्नीस, ठीक है। 2019 की जो वैकेंसी है आपकी, जिसका हाल ही में एग्जाम कंडक्ट करवाया गया था, उसके रिगार्डिंग ये अपडेट है, ठीक है। Off duty airman done, okay, आ गया, सब दिखाई दे रहा है सबको, बहुत अच्छी बात है। देखिए, for recruitment of various post in level one of seven CPC pay matrix computer based text test जो आपका सीबीटी हुआ था, उसके बारे में बताया गया है कि viewing of question paper response and keys and raising of objections if any to questions options keys. इसमें ऐसा कहा गया है कि आपकी जो आंसर की है, ठीक है, आपकी जो आंसर की है वो अभी तो नहीं आई है, लेकिन बस आने ही वाली है। कैसे? सबसे पहले तो ये इंफॉर्मेशन को पढ़ लीजिए, हालांकि ये हमारी बहुत काम की नहीं है, हमें इसके बारे में सब कुछ पता है। यहाँ पे सिर्फ इतना बताया गया है, the computer test for pay level one against CEN RRC 2019 was conducted from 17/8/2022 to 11/10/2022 in various phases in order to enable candidates who appeared in the CBT to view their question paper response and answer keys. A link will be provided on the website of RRBs which will be active from 14/10/2022 13 hours to 19/10/2022 23 hour 55 minutes, ठीक है। कहने का मतलब ये है, यहां से यहां तक का हिंदी में अगर मैं रूपांतरण करूं, हिंदी में अगर इसका अनुवाद करूं, तो कहने का मतलब ये है कि आपका जो कंप्यूटर आधारित परीक्षा जो हुई थी आपकी, कंप्यूटर आधारित परीक्षा जो हुई थी आपकी, वो कब से 17/8/2022 से स्टार्ट होकर के 11/10/2022 तक चली, ठीक है, 11 अक्टूबर 2022 तक चली, यानी कि अभी सिर्फ तीन दिन पहले आपकी परीक्षा खत्म हुई थी, ठीक है। और उसी परीक्षा के सापेक्ष, उसी परीक्षा के सापेक्ष आपको जो आंसर कीज हैं, आपकी जो आंसर की है विद क्वेश्चन पेपर, ठीक है, आपकी जो आंसर की है विद क्वेश्चन पेपर, आप सबको पता होगा कि जो भी हमारा कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है उसमें जो आंसर की आती है हमारी, वो इंडिविजुअल एक एक पर्सन की अलग अलग आती है आपके क्वेश्चन पेपर के साथ में, ठीक है। तो वही यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी गई है कि आपके क्वेश्चन पेपर के साथ में आपकी आंसर की जो है वो आ रही है। आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे, इसमें कुछ डेट्स दी गई हैं, इन डेट्स के बारे में बात करेंगे। तो देखिए एक्टिविटी टाइम शेड्यूल है, टाइम शेड्यूल में क्या क्या चीजें हैं देखिए। टाइम शेड्यूल में सबसे पहले तो हमें दिया गया है viewing of question paper response and keys, viewing of question paper response and keys, यानी कि वो समय जब आप क्वेश्चन पेपर को देख सकते हैं, रिस्पॉन्स सीट एंड कीज जो है आपके आंसर की को देख सकते हैं, वो समय है हमारा चौदह दस दो हजार बाईस एक बज, बजे, ठीक है, चौदह दस दो हजार बाईस को एक बजे, ठीक है। तेरह का मतलब क्या होता है, बारह प्लस एक तेरह, एक बजे, एक बजे चौदह तारीख आज है, ठीक है। आज चौदह तारीख को एक बजे से आप देख पाएंगे अपनी आंसर की विद क्वेश्चन पेपर, ठीक है, अपनी आंसर की विद क्वेश्चन पेपर आज एक बजे से आप लोग देख पाएंगे, ठीक है। इसके अलावा दूसरा जो पॉइंट है हमारा, दूसरा पॉइंट क्या है, viewing and raising of objections against the question objections and keys and online fee payment. आपकी जो आंसर की होगी, अगर आपको उस आंसर की में कोई भी डाउट है, कोई भी दिक्कत है, ठीक है, तो उसके लिए ऑब्जेक्शन डालने की जो डेट है, उसके लिए जो ऑब्जेक्शन डालने की डेट है वो पंद्रह ग्यारह पंद्रह दस दो हजार बाईस से दस बजे से स्टार्ट है, यानी कि कल की डेट में दस बजे से आप अपने क्वेश्चंस पे ऑब्जेक्शन डाल सकते हैं। आपकी आंसर की में अगर कोई ऐसा क्वेश्चन है जो आपको लग रहा है ये सही है, मैंने इसका आंसर ठीक ठीक किया है लेकिन बोर्ड ने इसे गलत माना है, तो आप उसके लिए ऑब्जेक्शन डाल सकते हैं। कब से? पंद्रह तारीख से, यानी कि कल से ऑब्जेक्शन डाल सकते हैं सुबह दस बजे से, ठीक है। आगे देखिए, closing of the viewing of question paper objections raising and payment window. देखिए आप कब तक देख सकते हैं, कब तक आप ऑब्जेक्शन डाल सकते हैं, कब तक आप अपना क्वेश्चन पेपर यानी कि आंसर की देख सकते हैं, तो ये डेट है हमारी उन्नीस दस दो हजार बाईस। उन्नीस दस दो हजार बाईस तक आप आंसर की देख सकते हैं, आप उस पर ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा ऑब्जेक्शन जब आप रेज करेंगे, जब आप ऑब्जेक्शन रेज करेंगे किसी भी क्वेश्चन के लिए तो कैसे करेंगे? ऐसा नहीं है कि सारी चीजें मुफ्त में मिलें, यहां पे कोई भी चीज मुफ्त में नहीं है। सरकार हमारी इतना ध्यान शायद विद्यार्थियों का नहीं रखती है जो उन्हें सारी चीजें मुफ्त में मिले, ठीक है। तो देखिए फी, फी के बारे में बताया गया है कि फीस क्या होगी, तो the prescribed prescribed fee for raising objection is rupees fifty, पचास रुपए जो है ये आपकी फीस रहने वाली है पर क्वेश्चन की, ठीक है। पर क्वेश्चन फीस जो रहने वाली है वो पचास रुपए रहने वाली है, ठीक है। पर क्वेश्चन आपकी जो फीस रहने वाली है वो रहने वाली है कितनी? पचास रुपए, ठीक है, पचास रुपए plus applicable bank service charges per question, पचास रुपए तो रहने ही रहने वाले हैं। इसके साथ में अगर बैंक का कोई एक्स्ट्रा चार्ज लगता है तो वो भी, तो वो भी इसमें ऐड होगा, ठीक है, वो भी इसमें ऐड होगा, ये कहा गया है इसमें, ठीक है।
चलिए, तो मैंने कहा आपसे पचास रुपए लग रहे हैं, इसके अलावा अगर बैंक का कोई अदर चार्ज लग रहा है तो वो भी आपसे लिया जाएगा, ठीक है। In case the objection raised is found to be correct, the fee paid against such valid objections shall be refunded to the candidate after deduction of applicable bank charges. The refund will be made to the account from where the candidate made the online payment. यहाँ पे एक चीज और साफ साफ कही गई है कि अगर आपने जो ऑब्जेक्शन किया है, आपने जो ऑब्जेक्शन रेज किया है, आपने कहा है, आपत्ति दर्ज की है कि आपने कहा ये वाला क्वेश्चन मेरा सही था, बोर्ड ने इसे गलत किया है, अगर उस आपत्ति में आप सही पाए जाते हैं, अगर उस आपत्ति में आप सही पाए जाते हैं तो आपके जो पचास रुपए हैं ये रिफंड कर दिए जाएंगे उसी अकाउंट में जिससे आपने ऑब्जेक्शन करते समय फी पेमेंट की है। तो इस वजह से आप जो है ऐसा ना करें कि साइबर कैफे वाले से बोलें कि अपने अकाउंट से पैसे काट दे, क्योंकि अगर वो अपने अकाउंट से पैसे काटेगा और आपका ऑब्जेक्शन अगर सही पाया गया तो पैसे उसी के अकाउंट में आएंगे। इसलिए हमेशा जो है जब भी ऑब्जेक्शन रेज करें या कोई फॉर्म अप्लाई करें जहां पे भी रिफंड की बात कही जाए तो हमेशा अपने अकाउंट से ही करें, तो आपके अकाउंट में वो पचास रुपए वापस से क्रेडिट कर दिए जाएंगे, लेकिन जो एक्स्ट्रा चार्ज लगा था बैंक का वो वापस नहीं आएगा, ठीक है। आगे बढ़िए, मोड ऑफ फी पेमेंट, जो आप फी पे करेंगे उसका मोड क्या क्या होगा, तो all bank debit cards, credit cards are allowed. सभी जो भी आपके बैंक के क्रेडिट कार्ड्स हैं, डेबिट कार्ड्स हैं, उन्हें अनुमति दी गई है, उनसे आप पेमेंट कर सकते हैं। RuPay card, UPI are allowed, RuPay card है, यूपीआई है, उससे भी आप पेमेंट कर सकते हैं। Multi bank retail net banking, multi bank corporate net banking are allowed. यानी कि सभी जो भी हमारे आजकल चल रहे हैं इस समय फी पेमेंट के जो भी ऑप्शन हैं ऑनलाइन, वो सारे के सारे जो हैं यहाँ पे अनुमति दी गई है उन्हें, ठीक है। लास्ट है हमारा, सबसे लास्ट जो पॉइंट है हमारा वो क्या है, तो देखिए सबसे लास्ट जो पॉइंट है वो है procedure of raising objection. Objection raise करने का प्रोसीजर क्या होगा, ये सबसे लास्ट पॉइंट है, एक बार इसे भी समझेंगे, ठीक है, एक बार इस पॉइंट को भी समझ लेंगे। तो देखिए हमसे कहा गया है, हमसे कहा गया है the detailed procedure with necessary guidelines will be available in the link provided on the official website of RRBs. सबसे पहली बात, सचिन कुमार क्या हुआ सर आज दिन में? सचिन कुमार, आज आरआरबी ग्रुप डी का जो आंसर की है उसका नोटिफिकेशन आ गया है और आज आज एक बजे से आप आंसर की देख पाएंगे। तो अगर आपने आरआरबी ग्रुप डी का एग्जाम दिया है तो आज एक बजे से आप आंसर की अपनी चेक कर पाएंगे, ठीक है। उमेश सिंह सर आंसर की कैसे देखें?
उमेश सिंह भाई, मैंने कहा अभी आंसर की क्या सिर्फ नोटिफिकेशन आया है, आंसर की आपकी एक बजे से देखने को मिलेगी, ठीक है। तो हो सकता है हम एक बजे फिर से लाइव आए आप सबके बीच में और आपको लाइव आंसर की चेक करवाएं, ठीक है। आप सबके बीच में एक बार फिर से लाइव आएंगे और फिर लाइव आंसर की चेक करवाएंगे, ठीक है। तो लास्ट पॉइंट को भी समझ लेते हैं। लास्ट पॉइंट क्या है, प्रोसीजर ऑफ रेजिंग ऑब्जेक्शन। तो the detailed procedure with necessary guidelines will be available in the link provided on the official website of RRB. तो जो लिंक होगा ना, लिंक होगा जो ऑब्जेक्शन रेज करने का, वो आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको दे दिया जाएगा। अभी कोई भी लिंक नहीं है, क्यों? क्योंकि अभी आंसर की नहीं आई है, तो इस वजह से कोई लिंक भी नहीं है। जब एक बजे आंसर की आ जाएगी तो कल पंद्रह तारीख को सुबह दस बजे से आपको वो लिंक मिल जाएगा जहां पे आप ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं, ठीक है। फिफ्थ नंबर पॉइंट क्या है, candidates are advised to raise objections if any well before the final date and time nineteen ten two thousand twenty two at तेईस पचपन, यानी कि ग्यारह बज के पचपन मिनट रात की बात की जा रही है, ठीक है। After which no representation from the candidates on the questions, options, keys etc will be entertained. ऐसा कहा गया है कि जो अभी हमारे कैंडिडेट हैं ऑफ ड्यूटी एयरमैन सचिन कुमार, हमने नहीं दिया था, मेरा फॉर्म नहीं पड़ा था। चलिए कोई बात नहीं सचिन कुमार, अगर आपने फॉर्म नहीं डाला था तो फिर आपके काम की चीज नहीं है ये। जिन साथियों ने फॉर्म अप्लाई किया था, एग्जाम दिया था, उनके काम की चीज है, आज उनकी आंसर की जो है वो देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे कहा गया है कि कैंडिडेट्स को सलाह दी जाती है कि वो अपने जो ऑब्जेक्शन है, अपनी जो आपत्ति है, वो कब तक दर्ज करा लें, वो उन्नीस दस, उन्नीस अक्टूबर 2022 को रात ग्यारह बज के पचपन मिनट तक अपनी आपत्ति दर्ज करा लें। इसके बाद में अगर कोई भी आपत्ति दर्ज की जाती है तो will not will be entertained, यानी कि इसके बाद में अगर आप आपत्ति दर्ज करते हैं तो उसे स्वीकार्य नहीं किया जाएगा बिल्कुल भी, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है point number six, the decision of RRBs on the objections raised shall be final and binding and no further correspondence shall be entertained from the candidates in the matter. आगे कहा गया है कि आपके ऑब्जेक्शंस के लिए, आपके ऑब्जेक्शंस, ऑब्जेक्शंस के लिए आरआरबी का जो निर्णय होगा वही अंतिम होगा और आप उसे मानने के लिए बाध्य होंगे, ठीक है, उसे मानने के लिए आप बाध्य, बाध्य होंगे। और आगे कहा गया है no further correspondence shall be entertained from the candidates in the matter, और आगे कोई भी पत्राचार स्वीकार नहीं किया जाएगा, ठीक है। आगे आप किसी भी तरह से ऑब्जेक्शन रेज करना चाहते हैं, चाहे ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन, वो स्वीकार नहीं किया जाएगा। अगर बोर्ड ने एक बार बोल दिया, ये सामने नीम का पेड़ था आपके, मान लीजिए ये नीम का पेड़ है, और अगर बोर्ड ने इसे ये कह दिया बेटा ये आम का पेड़ है, तो आपको बोर्ड की बात माननी पड़ेगी, आप कुछ नहीं कर सकते। ये लाइन लिखी हुई है बोर्ड ने लास्ट पॉइंट पे, ठीक है।
तो I hope आप सबको समझ आ गया होगा। एक बजे आपकी आंसर की जो है वो आपको दिखाई देने लगेगी, एक बजे आपकी आंसर की आपको दिखाई देने लगेगी। देखिए ये टाइम है हमारा एक बजे, चौदह तारीख जो कि आज है, और एक बजे से आपकी आंसर की दिखाई देने लगेगी। तो जिन भाइयों ने, जिन साथियों ने फॉर्म डाला था, रेलवे रेलवे ग्रुप डी का एग्जाम दिया था, वो सभी लोग एक बजे से अपनी आंसर की चेक कर सकते हैं। अगर संभव हुआ अगर संभव हुआ तो मैं आप सबके बीच फिर से आऊंगा और एक बजे आपको लाइव आंसर की चेक करवा के दिखाऊंगा, ठीक है, आपके सामने आकर के लाइव आंसर की चेक करूंगा, ठीक है। तो ये थी आज की अपडेट जो कि आरआरबी ग्रुप डी वाले स्टूडेंट्स के लिए थी, बाकी लोगों का इससे कोई भी लेना देना नहीं है, ठीक है। तो अगर अपडेट या इंफॉर्मेशन जो भी मैंने दी उस इंफॉर्मेशन को आपने पसंद किया हो तो वीडियो के नीचे लाइक का जो बटन है उसे जरूर दबा दें, ठीक है। और जो भी हमारे साथी नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ठीक है। और बाकी जो पैट के लिए हमारी अमृत सीरीज चल रही थी, चलिए अब दो मिनट पैट वाले लोगों के लिए बात कर लेते हैं। जो हमारे पैट वाले साथी हैं दो मिनट उनके लिए बात कर लेते हैं। तो पैट वाले साथियों के लिए सिर्फ यही है कि आज चौदह तारीख है, ठीक है। आज चौदह तारीख को शाम को जो क्लासेस होंगी इंग्लिश की, हिंदी की, रीजनिंग की और मैथ्स की, ठीक है, ये चार क्लासेस शाम को अपने टाइम पे होंगी, ठीक है। और ये इस सीरीज की लास्ट क्लासेस हैं, ठीक है, इस सीरीज की ये लास्ट क्लासेस है। आज ये सीरीज समाप्त हो जाएगी, ठीक है। कल से आपका एग्जाम है, कल से सभी पैट के विद्यार्थियों का एग्जाम है, ठीक है। तो आप सभी को आप सभी को बेस्ट ऑफ लक, आप सभी को बेस्ट ऑफ लक, पैट वाले विद्यार्थियों को बेस्ट ऑफ लक, ठीक है। तो आज की क्लास वो और देखें और फिर अगर उनका कुछ भी छूटा हुआ है तो उसे एक बार रिवाइज कर लें और ज्यादा प्रेशर ना लें, ठीक है। अगर आपका कुछ भी छूट रहा है तो ज्यादा प्रेशर ना लें, आप इस चीज को भूल जाएं कि आपका एग्जाम क्वालिफाई होगा या नहीं होगा। अगर आपने मेहनत अच्छे से की है तो पक्का हंड्रेड परसेंट आपका एग्जाम क्वालिफाई होगा, ठीक है। और अगर मेहनत नहीं की है तो फिर भाई उसके लिए आप जिम्मेदार हैं, ठीक है। तो अगर आपने मेहनत की है तो आप बिल्कुल एग्जाम क्वालिफाई कर जाएंगे, ठीक है। हमारे कुमार गौरव सर का एक बड़ा ही फेमस डायलॉग है कि मंजिल ने हौसलों से कहा तेरे बस की बात नहीं, हौसलों ने मंजिल की आंखों में आंखें डालकर बोला चल झूठी तेरी इतनी औकात नहीं। तो इस मंजिल को इसकी औकात दिखा देंगे अगर आपने मेहनत की है। चाहत चौधरी हेलो, अगर आपने मेहनत की है तो आप जरूर इस मंजिल को इसकी औकात दिखा देंगे, ठीक है। तो अगर बाई चांस किसी कारण से आपका एग्जाम क्वालिफाई नहीं होता है तो बिल्कुल भी मायूस होने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल भी मायूस होने की जरूरत नहीं है। पैट से आपको कोई भी नौकरी नहीं मिलने वाली है। ये जस्ट एक एक प्रीलिम्स एलिजिबिलिटी टेस्ट है जिसके बाद में आप एग्जाम्स दे सकते हैं, जैसे कि लेखपाल का हुआ या जो भी वीडियो सॉरी वीडियो नहीं, जो आपका फॉरेस्ट गार्ड का एग्जाम है, इस तरह के आप एग्जाम्स दे सकते हैं। Ankit Kumar very good evening भाई, वो सॉरी वेरी गुड मॉर्निंग। वो क्या है ना कि इवनिंग में पढ़ाता हूँ तो गुड इवनिंग की आदत पड़ गई है, ठीक है। तो very good morning Ankit Kumar भाई।
ठीक है। तो मैंने कहा आपको बिल्कुल भी दिल छोटा करने की जरूरत नहीं है। इसके तुरंत बाद, इसके तुरंत बाद हमारा यूपी पुलिस के लिए, यूपी पुलिस के लिए और इसके साथ में एसएससी जीडी के लिए, एसएससी जीडी के लिए, और इन दोनों के साथ में हमारे जो भी टीचिंग एग्जाम्स हैं, जो भी टीचिंग एग्जाम्स हैं, जैसे कि सी टेट हो गया, ठीक है, सी टेट के अलावा यूपी टेट है, ठीक है, यूपी टेट और साथ में सुपर टेट, सुपर टेट, इन सभी के बैचेस स्टार्ट हो जाएंगे। तो जो भी हमारे, जो भी हमारे दोस्त टीचिंग एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं। उसके अलावा जो यूपीपी और एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं या फिर करना चाहते हैं तो वो लोग भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। सैटरडे और संडे की आप लोगों की छुट्टी रहेगी, क्यों? क्योंकि एग्जाम है आप लोगों का। Amresh Maurya, good morning sir, very good morning भाई। चलिए, तो मैंने कहा कि सैटरडे और संडे को आपकी छुट्टी रहेगी, आप लोगों की एग्जाम्स हैं पैट वालों के। तो क्या है कि मंडे से हमारे, मंडे से हमारी क्लासेस रीओपन होंगी, और किसके लिए? तो सबसे पहले हम लेंगे यूपीपी और एसएससी जीडी को, ठीक है। इसके बाद आगे जब चलेंगे तो हम सीटेट, यूपी टेट और सुपर टेट को भी लेंगे, ठीक है। तो जो भी हमारे साथी जुड़ना चाहते हैं वो जरूर हमसे जुड़ें, ठीक है। तो बस यहीं तक थी आज की इंफॉर्मेशन, आज का वीडियो यहीं तक था। अगर आप लोगों को इंफॉर्मेशन पसंद आई हो, Vishwanath Roy, link activate time table sir, Vishwanath Roy, Guddu Singh, Vishwanath Roy, देखिए भाई मैंने यहां पे बताया है लिंक एक्टिवेट होगा आपका, ये देखिए आंसर की का जो लिंक है वो एक्टिवेट होगा। सबसे पहला पॉइंट लिखा हुआ है एक्टिविटी में, viewing of question paper response and keys, ये है हमारा चौदह दस दो हजार बाईस, यानी कि आज की डेट में, और कब? तेरह बजे। तेरह बजे का मतलब होता है कि एक बजे, ठीक है, दिन के एक बजे, ठीक है। दिख रहा है ना? नहीं दिख रहा है, मैं एक बार फिर से जूम करता हूं। अगर अभी भी नहीं दिखाई दे रहा है मैं एक बार फिर से जूम करता हूं, अब शायद प्रॉपर दिख रहा होगा, अब कोई भी दिक्कत नहीं होगी देखने में। Vinay Yadav very good morning भाई। चलिए Guddu Singh very good morning. Vishwanath Roy, Vishwanath Roy, देखिए ये आपकी इंफॉर्मेशन है जो सबसे जरूरी है, वो क्या है कि आज जो है आपकी आंसर की आएगी कितने बजे, तो एक बजे से, एक बजे से चाहे आप सरकारी रिजल्ट पे जाएं या फिर आप आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएं, ठीक है, चाहे आप सरकारी रिजल्ट पे जाएं, वहां से भी आप आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट पे रीडायरेक्ट कर दिए जाएंगे, ठीक है। तो आप कहीं भी जाकर के चेक कर सकते हैं एक बजे, ठीक है, ठीक एक बजे आप चेक कर पाएंगे, आपकी जो आंसर की है वो आ जाएगी, ठीक है, करेक्ट एक बजे, ओके। तो गुड्डू सिंह और विश्वनाथ रॉय, अगर आप लोग चैनल से नए जुड़े हैं, आज पहली बार आप लोग वीडियो देख रहे हैं, तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। विश्वनाथ रॉय thanks, welcome भाई।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका क्लास से जुड़ने के लिए। तो मैंने कहा अगर आप पहली बार क्लास से जुड़े हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। जो भी आपके साथी यूपी पुलिस एसएससी जीडी की तैयारी करना चाहते हैं उन्हें बिल्कुल एक बार चैनल के बारे में बताएं और उनसे कहें कि आप बस एक बार जाकर के देखिए, अगर आपको पसंद आए तो आप चैनल से जुड़े रहें, अन्यथा बहुत सारे चैनल हैं यूट्यूब यूट्यूब पे और उसके अलावा ऑफलाइन क्लासेस भी हैं, तो आप जहां चाहें वहां जा सकते हैं, लेकिन एक बार एक बार हमें सेवा का मौका अवश्य दें, ठीक है। फिर आपको अगर अच्छा लग, लग रहा है तो ठीक है। Rahul Kumar good morning, very good morning भाई। तो बस यहीं तक थी आज की जो इन्फॉर्मेशन थी वो यहीं तक। शाम को मिलेंगे आपसे, वही हमारा टाइम है डेली का, वही हमारा डेली का टाइम है। कितने बजे? छः बजकर के पचास मिनट, ठीक है, छः बजकर के पचास मिनट पे शाम को मिलेंगे रीजनिंग के नए क्वेश्चंस के साथ, ठीक है। शाम को रीजनिंग के नए क्वेश्चंस के साथ मिलेंगे छह बजकर के पचास मिनट पे। राजीव कुमार thanks, welcome भाई। चलिए, तो आप सभी लोग जो भी हमारे साथ में लास्ट तक जुड़े रहे, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि जब भी मेरी क्लास होगी आप सभी लोग क्लास से जरूर जुड़ेंगे। तो शाम को छह बजकर के पचास मिनट पे क्लास है, कोई भी जुड़ना ना भूलें। अमरेश मौर्य, यूपीपी कांस्टेबल की क्लास कब से चलेगी सर? तो यूपीपी कांस्टेबल की क्लास अमरेश मौर्य ये हमारी चलेगी मंडे से, ठीक है। ये क्लास हमारी मंडे से चलेगी और मंडे की तारीख कितनी है? सत्रह, ठीक है। सुंदर गुर्जर कब देख पाएंगे, कब से कब तक? सुंदर गुर्जर छह बजकर के पचास मिनट पे डेली रीजनिंग की क्लास होती है, रीजनिंग की क्लास होती है छह बजकर के पचास मिनट पे और लगभग चलती है ये आठ बजे तक, ठीक है, आठ बजे तक। तो करीब एक घंटा या फिर एक घंटा दस मिनट तक की क्लास ये होती है, ठीक है। फिर उसके बाद में आठ बजकर के दस मिनट पे क्लास होती है आपकी मैथ्स की, जो कि आपके सुनील सर पढ़ाते हैं, ठीक है। चलिए, तो मंडे से आपकी यूपी पुलिस की जो है, यूपी पुलिस का बैच और इसके साथ में एसएससी जीडी का बैच, ये दोनों स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। बाकी आपकी जो भी क्वेरीज हैं आप कमेंट बॉक्स में लिखें क्लास खत्म होने के बाद में। राजीव कुमार, मैंने कहा आंसर की जो है वो आ जाएगी आपकी एक बजे से, एक बजे उसका लिंक आ जाएगा, उस लिंक पे जाकर के आप आराम से अपनी आंसर की देख सकते हैं विद क्वेश्चन पेपर, ठीक है। आपका क्वेश्चन पेपर भी आपके सामने आ जाएगा। Sundar Gurjar sir cut off का भी बता दो। सुंदर गुर्जर भाई मेरे कट ऑफ का मुझे कोई आइडिया नहीं है, मैं बाकी टीचर्स की तरह आपको बहकावे में नहीं रखना चाहता कि हाँ भाई मैं ये बता दूं कि इतनी कट ऑफ जा रही है उतनी कट ऑफ जा रही है। अगर सच बताऊं तो ना ही मुझे और ना ही किसी और टीचर को कट ऑफ का कोई भी आइडिया रहता है, ठीक है। किसी को भी कोई आइडिया नहीं रहता है, बस सब अपना अपना तुक्का लगाते हैं, जिसका तुक्का सही बैठ गया वही बच्चों की नजर में भगवान हो जाता है, ठीक है। वही टीचर बच्चों की नजर में भगवान हो जाता है जिसका तुक्का सही बैठ जाता है। बाकी मैं यहाँ पे तुक्का मारने के लिए बिल्कुल भी नहीं आया हूं। इस चैनल पे आपको कभी भी कोई कट ऑफ नहीं बताई जाएगी, कोई भी एक्सपेक्टेड कट ऑफ नहीं बताई जाएगी कभी भी, क्योंकि यहां पे सिर्फ हम जिएंगे रियलिटी में, ठीक है, रियलिटी में जिएंगे।
यहाँ पे कोई तुक्का मारने वाला सीन नहीं है, हम आपके साथ में मेहनत करेंगे, आप हमारे साथ में मेहनत करिए, ठीक है। आपका सिलेक्शन हमारी जिम्मेदारी, ठीक है। बाकी यहाँ पे तुक्का मारने वाला कुछ नहीं है। अमरेश मौर्य साठ प्लस रहेगी कट ऑफ, भाई वो आप अपना समझे कितनी भी रहे, जब जब रिजल्ट आएगा तो मैं आपके सामने आ जाऊंगा वीडियो लेकर के कि कट ऑफ कितनी रही, उससे पहले मैं कुछ भी नहीं कह सकता। और आपसे भी कहूंगा आंसर की देखने के बाद में जिसके भी नंबर कम है, मान लीजिए आपने कहा कि साठ प्लस रहेगी कट ऑफ, तो अगर जिसके नंबर 55 हैं वो बिल्कुल भी मायूस ना हो लोगों की ये वीडियो देख करके कि कट ऑफ 60 पे जाएगी, 70 पे जाएगी या 80 पे जाएगी, क्योंकि बोर्ड के अलावा किसी को भी अंदाजा नहीं है कि कट ऑफ कितनी जाने वाली है, ठीक है। तो जिसके 55 है वो इस वजह से मायूस ना हो कि उसका सिलेक्शन नहीं होगा, हो सकता है नॉर्मलाइजेशन के बाद इसका भी सिलेक्शन हो जाए, ठीक है, या फिर कट ऑफ इतनी ही जाए, भाई किसी को नहीं पता है कट ऑफ कितनी जाने वाली है। तो बिल्कुल भी भ्रमित ना हो लोगों के वीडियोस देख करके, आप आराम से अपनी पढ़ाई कंटिन्यू रखिए जिस चीज की आप तैयारी कर रहे हैं। राजेश मीणा, भाई मैंने कहा मुझे कोई भी आइडिया नहीं है कट ऑफ कितनी जाएगी, और मैं कभी भी आपको कट ऑफ नहीं बताऊंगा, चाहे वो कोई भी एग्जाम हो, मैं आपको कट ऑफ कभी नहीं बताऊंगा। मैं सिर्फ आपको यहाँ पे पढ़ाऊंगा, आपका काम पढ़ने का है, मेरा काम पढ़ाने का है। कट ऑफ बोर्ड खुद से डिसाइड कर लेगा, ठीक है। कट ऑफ बताना या रिजल्ट लाना ये सब बोर्ड का काम है, तो आप अपना काम कीजिए, मैं अपना काम करता हूं, और बोर्ड को उसका काम करने दीजिए, ठीक है। तो किसी की भी वीडियो ना देखें जो आपको भ्रमित करें, ठीक है। तो आप आराम से, अगर आपके पचपन भी हैं फिर भी आप देखिए इस भ्रम में मत रहिए कि पचपन पे सिलेक्शन हो जाएगा, मैं ऐसा कह रहा हूं, नहीं, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं, लेकिन मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि अगर कोई वीडियो बना रहा है और उसमें ये कह रहा है कि कट ऑफ जो है वो सिक्सटी प्लस जाएगी, ठीक है, आपके आए हैं पचपन मार्क्स आंसर की के अकॉर्डिंग, तो आप ये मत सोचें कि मेरा सिलेक्शन अब तो हो गई नहीं, मैं क्या करूंगा, मेरी जिंदगी खत्म होगी, और इस तरह की बातें जो है अपने मन में बिल्कुल ना लाएं, ठीक है। आपको सिर्फ ये सोचना है कि मैंने मेहनत की, मैंने अपनी मेहनत की, ठीक है, और मेहनत करने के बाद मैं पचपन नंबर ला पाया हूं, मेहनत करने के बाद में मैं पचपन नंबर लेकर के आया हूं, ठीक है। तो आपने वहां पे मेहनत की। विपिन यादव आंसर की कब तक? भाई आंसर की आज आएगी, आंसर की आज आएगी एक बजे, एक बजे आंसर की का लिंक आपको मिल जाएगा। अगर पॉसिबल हुआ तो मैं आपके सामने आकर के यहाँ पे लाइव आंसर की चेक करूंगा, ठीक है। विपिन यादव, विपिन यादव मैंने आपके कमेंट का आंसर कर दिया। एक बजे करेक्ट एक बजे आपका लिंक जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा। बाकी हो सकता है कि एक बजे बहुत ज्यादा ट्रैफिक हो, क्योंकि रेलवे का जो एग्जाम है ये ऑल इंडिया, मतलब ऑल इंडिया लेवल पे कंडक्ट होता है, हर स्टेट के बच्चे फॉर्म डालते हैं, हर स्टेट के बच्चे जो है आंसर की चेक करने के लिए आएंगे, तो हो सकता है कि बहुत ज्यादा ट्रैफिक हो, ठीक है, तो थोड़ा बहुत लेट हो सकता है। अदरवाइज जो ऑफिशियल अपडेट है हमारे पास, जो ऑफिशियल अपडेट है हमारे पास, तो आप देख पाएंगे ये रहा viewing of question paper response and keys, तो ये चौदह दस दो हजार बाईस को एक बजे से है, ठीक है, चौदह दस दो हजार बाईस को एक बजे से है, ठीक है। तो ये हमारा ऑफिशियल है। बाकी अगर ट्रैफिक की वजह से थोड़ा बहुत लेट हुआ दस पंद्रह मिनट या एक घंटे, कभी-कभी क्या होता है कि जब किसी वेबसाइट पे बहुत ज्यादा ट्रैफिक होता है तो वो लोग चाहे कोई रिजल्ट देने वाले हों या आंसर की देने वाले हों, उसे थोड़ा डिले कर देते हैं। हो सकता है एक दो घंटे, चार घंटे या मैक्सिमम बारह घंटे कर दें, या उससे ज्यादा भी हो सकता है, ठीक है। तो वो उनके ऊपर है। अगर ट्रैफिक ना हुआ तो आपको करेक्ट एक बजे आपकी आंसर की देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो मैं जो कह रहा था, मैं ये कह रहा था कि अगर आपके पचपन नंबर हैं तो आप बिल्कुल भी मायूस ना हो। आपने ईमानदारी से मेहनत की, आपके पचपन नंबर आए। अगली बार आपके पचपन से पिछहत्तर भी आएंगे या अस्सी भी आएंगे, अगर आप ईमानदारी से मेहनत करेंगे तो, ठीक है। तो किसी की भी बहकावे में मत आए। अमरेश मौर्य सर एक बजे ऑनलाइन आओगे ना? भाई अमरेश मौर्य बिल्कुल 99% मैं कह के जा रहा हूं कि मैं एक बजे लाइव आऊंगा। आप सभी लोग अपने जो क्या कहते हैं आपके रोल नंबर जो है ना, आप अपने रोल नंबर क्लास खत्म होने के बाद कमेंट बॉक्स में लिख दें, ठीक है। सभी लोग अपने रोल नंबर्स लिख दें वहां पे, जितने लोगों की पॉसिबल होगी मैं आंसर की डाउनलोड करके और आपके सामने यहां पे दिखाऊंगा, ठीक है। आप में से जितने लोगों की पॉसिबल हो पाएगी मैं आंसर की डाउनलोड करके यहां पे आपके सामने दिखाऊंगा, ठीक है। राजीव कुमार सर आप एक बजे ऑनलाइन रहना। बिल्कुल भाई राजीव कुमार, मैं एक बजे ऑनलाइन रहूंगा, पूरा प्रयास करूंगा आपके सामने आने का और आपको लाइव आंसर की दिखाऊंगा, ठीक है। तो सभी लोग एक बजे जरूर जुड़े, ठीक है। एक बजे आप सभी लोग जरूर जुड़े। क्लास होगी, क्लास क्या इन्फॉर्मेशन वही जैसे इस तरह का ये वीडियो है इन्फॉर्मेटिव, वही वीडियो रहने वाला है आपका, ठीक है। वहां पे भी हम आपकी आंसर कीज दिखाएंगे। तो और बाकी जो पढ़ाई से रिलेटेड वीडियो रहेगा हमारा वो छह बजकर के पचास मिनट पे डेली क्लास होती है, तो आज भी छह बजकर के पचास मिनट पे ही होगी रीजनिंग की, उसके बाद में मैथ्स की होगी, और उससे पहले उससे पहले तीन से चार रहती है हमारी हिंदी की क्लास, जो कि आपके आदित्य चौहान सर पढ़ाते हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ा रहे हैं। उसके बाद में चार से पाँच या फिर साढ़े पाँच बजे तक आपकी इंग्लिश की क्लास होती है, ठीक है, जो कि आपके प्रशांत सर पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो आप वो दोनों क्लासेस भी लें, फिर छह पचास पे रीजनिंग की और आठ बजकर के दस मिनट पे जो आपकी मैथ्स की क्लास है उसे भी जरूर लें, ठीक है। बाकी जो मंडे से हमारा शेड्यूल रहेगा वो हो सकता है शायद थोड़ा चेंज हो जाए। मंडे से जो हमारा नया बैच स्टार्ट होगा एसएससी जीडी के लिए, ठीक है, पूरा इसमें हम जीरो से स्टार्ट करेंगे, जीरो से। अगर आपने आज तक कभी भी कंपटीशन की तैयारी नहीं की है, are to अंतरिक्ष, अमरीश मौर्य रोल नंबर दे क्या अभी से सर? भाई अमरीश कुमार अभी रोल नंबर मत दीजिए, रोल नंबर जब क्लास ऑफ हो जाए ना, जैसे ही ये क्लास लाइव सेशन ऑफ होगा आप उसके कमेंट बॉक्स में अपना रोल नंबर लिख दें, ठीक है। Anil Kumar very good morning sir, very good morning भाई अनिल कुमार। चलिए सभी लोग, आप में से जो भी लोग हैं, आप में से जो भी लोग हैं, राजकुमार सर किस किस जोन की आ गई आज? भाई अभी जोन के बारे में कुछ नहीं बताया गया है, हो सकता है सबकी एक साथ आए। अभी ऑफिशियल अपडेट जो हमें मिला है आप एक बार फिर से देख लीजिए, आप शायद लेट जुड़े हैं हमारे साथ में, आप शायद हमारे साथ में आप हमारे साथ में साथ में शायद लेट जुड़े हैं, ठीक है। सर हुबली वालों की आंसर की कब तक आएगी? भाई मेरे are to अंतरिक्ष, मैंने कहा अभी जो ऑफिशियल अपडेट आई है उसमें सिर्फ इतना कहा गया है कि आज एक बजे से आंसर की आएगी, ठीक है। किसकी कौन से जोन की आंसर की कितने बजे आएगी या कब आएगी, इसके बारे में हमारे पास कोई भी अपडेट नहीं है। एक बजे इसके बारे में जानकारी मिल जाएगी कि अलग अलग जोन की अलग अलग टाइम पे आएगी, अलग अलग डेट पे आएगी या सबकी एक साथ में आएगी। राकेश चौरसिया गुड मॉर्निंग भाई, वेरी गुड मॉर्निंग, ठीक है। तो मैंने कहा मैंने कहा Rakesh Chaurasia expected cut off Gorakhpur का सर कितना जाएगा? भाई मेरे राकेश चौरसिया, मुझे कट ऑफ के बारे में कोई भी आइडिया नहीं है और आप सबसे निवेदन है कि जब सीधा आपका रिजल्ट आए, जब सीधा आपका रिजल्ट आए तो आप रिजल्ट देखें, ठीक है। किसी की भी, मेरी या किसी और की भी एक्सपेक्टेड कट ऑफ की कोई भी वीडियो ना देखें, इससे सिर्फ आपके दिमाग पे प्रेशर आएगा, आपके दिमाग पे सिर्फ और सिर्फ प्रेशर आएगा। अगर मान लीजिए मैंने, मैं अपनी बात कर रहा हूं, अगर मान लीजिए मैंने कहा मैंने कहा जो कट ऑफ जाने वाली है वो 70 या फिर 70 प्लस जाएगी, मैंने अगर कहा, देखिए मैं अगर लगा रहा हूं, मैं नहीं कह रहा हूं 70 जाएगी, अगर मैंने कहा कि कट ऑफ 70 जाएगी, ठीक है, तो अगर आपके नंबर पैंसठ हैं, ठीक है, और आपके नंबर पिछहत्तर हैं, अगर आपके नंबर पैंसठ हैं आप हो गए मायूस, अगर आपके नंबर पिछहत्तर हैं आप हो गए बहुत ज्यादा खुश, ठीक है। चाहे आप मायूस हो चाहे आप खुश हो, दोनों ही कंडीशन में आप अपने आगे आने वाले एग्जाम की प्रिपरेशन नहीं कर पाएंगे, ठीक है। दोनों ही कंडीशन में आप आने वाले एग्जाम के लिए प्रिपरेशन नहीं कर पाएंगे। आप बहुत ज्यादा खुश हो जाएंगे तब भी नहीं कर पाएंगे, बहुत ज्यादा मायूस होंगे, बहुत ज्यादा टूट जाएंगे तब भी प्रिपरेशन नहीं कर पाएंगे। तो आप आराम से अपने आने वाले एग्जाम के लिए जो भी आपने फॉर्म अप्लाई किया है या आप जिस एग्जाम का वेट कर रहे हैं कि उसका फॉर्म आएगा तो मैं अप्लाई करूंगा और उसमें सिलेक्शन लूंगा, तो जो भी आप वेट कर रहे हैं, अगर आप यूपी पुलिस का वेट कर रहे हैं, एसएससी जीडी का वेट कर रहे हैं, तो एसएससी जीडी के लिए तो I think दिसंबर में जो आपका अभी कुछ दिन पहले एग्जाम कैलेंडर आया था एसएससी का, उसमें एसएससी ने बताया है कि दिसंबर में फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। फॉर्म अप्लाई होना या फिर शायद दिसंबर में उसका नोटिफिकेशन आएगा, कुछ ऐसा मुझे याद नहीं ठीक से, ऐसा कुछ कहा है एसएससी ने अपने एग्जाम कैलेंडर में, ठीक है। तो दिसंबर के में दिसंबर में आपके फॉर्म पड़ने स्टार्ट होंगे या फिर नोटिफिकेशन आएगा, कुछ भी होगा, लेकिन स्टार्ट जरूर हो जाएगा। आप लोगों को पता होगा कि एसएससी जो अपने एग्जाम कैलेंडर में लिखता है उसके एक दिन बाद, उसके एक दिन बाद, या बहुत बार ऐसा देखा गया है कि उससे एक दिन पहले, उससे एक दिन पहले वो काम करता है, ठीक है। अगर हम पीछे कोरोना के टाइम को छोड़ दें, सिर्फ कोरोना के टाइम पे ऐसा हुआ था जब एसएससी की जो डेट्स थी, जो टेंटेटिव डेट्स थी, उन पे उसने काम नहीं कर पाया और बहुत ज्यादा लेट हुआ। लेकिन उसके अलावा हम चाहे एसएससी का पीछे का इतिहास देखें या फिर अभी जो करंट में चल रहा है, हमेशा यही हुआ है, एसएससी ऑन टाइम अपना सारा काम करती है, ठीक है।
तो दिसंबर में आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा इसका, ठीक है, दिसंबर में आपको इसका नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। तो भाई मेरे जितने भी लोग हमें लाइव देख रहे हैं, सबसे पहले तो सब लोग लाइक का बटन दबा दें। जितने भी लोग हमें इस समय लाइव देख रहे हैं वो सबसे पहले लाइक का बटन दबा दें, ठीक है। और जो भी साथी हमारे नए जुड़े हैं, जो भी साथी हमारे नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक का बटन जरूर दबा दें, ठीक है। तो हमने कहा कि अगर आपके पिछहत्तर नंबर है तो आप बहुत ज़्यादा खुश हो गए, आपने तब भी प्रिपरेशन नहीं कर पाई। आपके पैंसठ है तो आप बहुत ज़्यादा मायूस हो गए। तो आपको किसी की भी वीडियो नहीं देखनी है, किसी भी कैंडिडेट की वीडियो नहीं देखनी है, चाहे वो कितना भी बड़ा टीचर क्यों ना हो। मैं आपसे फिर कह रहा हूं, मैं ये नहीं कह रहा कि मैं बहुत अच्छा टीचर हूं या कोई और दूसरा अच्छा टीचर है। चाहे आपकी नज़र में, आपकी नज़र में कोई कितना भी अच्छा टीचर हो, आपको उसकी वीडियो बिल्कुल नहीं देखनी है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ आपके दिमाग पे प्रेशर आएगा और कुछ नहीं होगा, ठीक है। और एक बार आपके ऊपर प्रेशर आ गया, आपकी पढ़ाई चौपट, ठीक है। एक बार आपके ऊपर प्रेशर आ गया, आपकी पढ़ाई चौपट हो जाएगी पूरी तरह से। अमरीश मौर्य, चलिए तो ठीक है, I hope मैं आपको अपनी जो बात समझाना चाह रहा था वो आप बहुत अच्छे से समझ पाए होंगे। तो कोई भी वीडियो मत देखिए, बिल्कुल भी स्ट्रेस मत लीजिए, क्योंकि स्ट्रेस जो है वो हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है। हमें एकदम टेंशन फ्री होकर के रहना है, ठीक है। अच्छे से पढ़ाई करनी है, मन लगा के और ईमानदारी से, ठीक है। जिस दिन, जिस दिन पढ़ाई करने के बाद आपके अंदर ऐसी फीलिंग आए कि हाँ मैंने मेहनत की है, तब समझिए कि आपने वाकई मेहनत की है। अदरवाइज आप किताब खोल के बैठे रहे तो आपका, आपकी जो अंतरात्मा है, आपका जो दिल है, वो खुद अंदर से एक आवाज आएगी कि नहीं भाई तू खुद को धोखा दे रहा है, अपने घर वालों को धोखा दे रहा है, खुद को धोखा दे रहा है, ठीक है। तो ना खुद को धोखा देना है, ना ही अपने घर वालों को धोखा देना है, ठीक है। जो खुद को धोखा देता है वो इस दुनिया में सबसे बड़ा धोखेबाज है, ठीक है। जो व्यक्ति खुद को धोखा देता है वो इस दुनिया में सबसे बड़ा धोखेबाज वही है, ठीक है। तो पूरी ईमानदारी से पढ़ाई करनी है, सिलेक्शन हम लेकर के रहेंगे, सिलेक्शन हम लेकर के रहेंगे, किसी की औकात नहीं है जो हमें सिलेक्शन से रोक ले, अगर हमने मेहनत करेंगे तो, ठीक है। अगर हम मेहनत करेंगे तो हम सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट लेकर के रहेंगे, ठीक है। तो बाकी अगर आप लोगों के और भी कुछ क्वेश्चन हैं तो सभी लोग जो है एक बार कमेंट करिए, जो भी आपके डाउट्स हैं, जो भी क्वेश्चन हैं, मैं एक बार आपके कमेंट्स ले लेता हूं, जल्दी से बताइए कमेंट बॉक्स में, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता देंगे अगर कोई भी दिक्कत हो, कोई भी डाउट हो। अगर किसी को और भी कुछ पूछना है तो कमेंट बॉक्स में लिखे, अगर नहीं पूछना है तो एक बार थम्स अप करें, फिर हम क्लास को ऑफ करते हैं, ठीक है। अगर आपको कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है तो एक बार कमेंट बॉक्स में लिख दें, अदरवाइज थम्स अप करें और आराम से जो है क्लास को ऑफ करते हैं, ठीक है। महेंद्र, आंसर की कब तक आएगी आज? भाई महेंद्र, उमेश सिंह सर कौन से जोन की आंसर की आएगी? उमेश सिंह भाई मैंने ये कहा कि अभी हमारे पास इसका कोई भी ऑफिशियल जानकारी नहीं है कि आंसर की जो है कौन से जोन की पहले आएगी, कौन से जोन की बाद में आएगी। हो सकता है सारे जोन की आंसर की साथ में आ जाए, ठीक है। महेंद्र आंसर की कब तक आएगी आज? भाई महेंद्र आंसर की आज एक बजे आएगी, आप फिर से देख लें एक बार, आप शायद देर से जुड़ पाए। ये आपका टाइम लिखा हुआ है viewing of question paper response and keys चौदह दस दो हजार बाईस, आज की तारीख है चौदह दस दो हजार बाईस, एक बजे से। आज आप एक बजे से आंसर की चेक कर पाएंगे। अमित कुमार कैसे देखें? भाई एक बजे लिंक आ जाएगा, एक बजे लिंक आ जाएगा आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट पे, या फिर आप सरकारी रिजल्ट पे जाएंगे तो वहां से भी वो आपको रीडायरेक्ट कर देता, कहां पे रीडायरेक्ट कर देता है वो आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट पे ही, ठीक है। तो आप कहीं से भी देख सकते हैं। महेंद्र बिलासपुर जोन, भाई महेंद्र मैंने फिर से कहा, बार बार कह रहा हूं आपसे, एक ही बात कह रहा हूं मैं। Amrish Maurya zone wise answer key आएगी क्या? अमरीश मौर्य भाई मेरे, अभी किसी को नहीं पता है कि आंसर की जोन वाइज आएगी या सबकी एक साथ में आएगी, क्योंकि जो आरआरबी ने ऑफिशियली अपडेट दी है वो आपके सामने है। देखिए ना मेरा आरआरबी वालों से जो आरआरबी है, जो बोर्ड है, ना मेरा उससे कोई नाता है ना आपका, ठीक है। जहां आप हैं वहां मैं हूं। बस ये है कि मुझे ये अपडेट पहले मैंने देख ली तो मैं आपके सामने लेकर के आ गया। हो सकता है आप में से बहुत सारे साथियों ने मुझसे पहले देख लिया होगा ये, ठीक है। ऐसा भी तो पॉसिबल है कि आप में से बहुत सारे साथियों ने मुझसे पहले ये सब देख लिया होगा और उन्हें पता है कि क्या चल रहा है। नीलम राजपूत राधे राधे, राधे राधे नीलम। चलिए तो ये था हमारा। और भी अगर किसी को कोई भी डाउट है, चाहे वो हमारे अपकमिंग बैचेस के लिए हो, चाहे इस सेशन को लेके हो, चाहे आरआरबी को लेकर के हो, जो भी डाउट हो अभी आप लोग पूछ सकते हैं। ऑफ ड्यूटी एयरमैन सर आप एक बजे चेक करना और खुद बता देना, ठीक है sir. Okay off duty airman मैं बिल्कुल एक बजे आप सबके बीच में आऊंगा, ठीक है, आप सबके बीच में आऊंगा। अगर ट्रैफिक ना हुआ, अगर वेबसाइट पे ट्रैफिक ना हुआ इतना ज्यादा, तो एक बजे से आपको देखने को मिल जाएगा। और अगर ट्रैफिक हुआ तो फिर ये डिपेंड करता है भाई कि कितने बजे दोबारा से चीजें हो रही हैं, ठीक है, क्योंकि ये चीजें हमारे हाथ में नहीं है। क्योंकि ये जो एग्जाम है ये ऑल इंडिया लेवल पे कंडक्ट कराया जाता है, ठीक है। सेंट्रल की वैकेंसी है हमारी, स्टेट वाइज तो है नहीं, सेंट्रल की वैकेंसी है, वहां पे हर स्टेट के लोग फॉर्म अप्लाई करते हैं, ठीक है। और सभी को ये देखना रहता है कि हमने एक साल, दो साल और बल्कि 2019 में फॉर्म अप्लाई हुए थे और एग्जाम हुआ आपका 2022 में, ठीक है, लगभग तीन साल, ठीक है। 19 में फॉर्म अप्लाई हुआ, 2022 में एग्जाम हुआ। तो जो भी साथी हमारे थे जिन्होंने मेहनत की और मेहनत करने के बाद एग्जाम दिया, तो उनके अंदर एक ये होड़ मची रहती है कि भाई हमने इतने दिन मेहनत की तो हमें ये देखना है सबसे पहले कि हमारे कितने मार्क्स आए हैं, ठीक है, हमें ये देखना है हमारे कितने मार्क्स आए हैं। या वो साथी भी जिन्होंने कभी पढ़ाई नहीं की, जिन्होंने एक दिन भी पढ़ाई नहीं की, एग्जाम में जाकर के सारे तुक्के लगाए हैं, एग्जाम में जाकर के सारे तुक्के लगाए हैं, वो लोग भी वहां पे ये देखेंगे कि यार मेरे कितने तुक्के सही हो गए। तो यानी कि कुल मिला के अच्छे लड़के हैं, अच्छे लड़के लड़कियां वो भी आएंगे और जो तुक्केबाज हैं वो भी आएंगे, ठीक है। लक आपका नाम मैं पढ़ नहीं पा रहा हूँ, लख ओडेडारा क्या है जो भी है, गुजरात से। ओके भाई, गुजरात से है, हम उत्तर प्रदेश से हैं और उत्तर प्रदेश से आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं, ठीक है। आप गुजरात से हैं, हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी भी गुजरात से हैं, तो आप प्रधानमंत्री के शायद राज्य से हैं या उनके गांव से, जहां से भी हो सकते हैं, तो आपका बहुत बहुत स्वागत है, ठीक है। चलिए, तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। और जो आपका लाइक का बटन है उसे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल सब्सक्राइब करने के साथ में वहां पे जो बेल आइकन है उसे भी जरूर प्रेस करें, ताकि हमारे जो भी अगले वीडियोस हैं उनकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे, ठीक है। तो आज की क्लास को हम यहीं पे ऑफ करते हैं, आज के सेशन को यहीं पे ऑफ करते हैं। अब भी अगर आपके अंदर कोई भी कोई भी डाउट बच रहा है, कोई भी कंफ्यूजन बच रहा है, तो क्लास ऑफ होने के बाद कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, ठीक है। बाकी अपने रोल नंबर, जिन लोगों ने एग्जाम दिया है वो सभी लोग अपने रोल नंबर्स कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दें क्लास ऑफ होने के बाद में, ठीक है। तो मुझसे जितने लोगों का पॉसिबल होगा उतने लोगों की आंसर की डाउनलोड करके मैं आपके सामने लेकर के आऊंगा यहां पर, ठीक है। चलिए, तो यही थी हमारी आज की क्लास, आज की जानकारी यहीं तक थी। शाम को छह बजकर के पचास मिनट पे तो हमारी क्लास होगी, वहां पे मिलेंगे। और एक बजे फिर से हम आपके बीच आएंगे अगर सब कुछ सही रहा तो। मैं एक बार आंसर की चेक करके देखूंगा, अगर एक बजे ट्रैफिक ना हुआ तो क्लास लाइव हो जाएगी, अगर ट्रैफिक हुआ तो फिर क्लास लेट होगी, ठीक है। ये वाला जो सेशन है हमारा ये लेट हो जाएगा, तो आप लोग भी एक बार चेक कर लें, अगर आपको दिख रहा है ट्रैफिक नहीं है तो एक बजे लाइव जुड़ जाए मेरे साथ में, अदरवाइज फिर बाद में छह बज के पचास मिनट पे तो हम मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है। तो ठीक है, तब तक के लिए आराम से पढ़ते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए Utthan Classes Mainpuri. जय हिंद, जय भारत, बाय।